श्री राम दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने चैनल पे। और मार्केट में जो बड़ी हलचल आपको देखने को मिली, सोमवार को बाजार कैसा ओपन हो सकता है, क्या ट्रिगर हो सकते हैं और कहाँ पे आपको बाइंग करना चाहिए, कहाँ पे सेलिंग करना चाहिए, सब कुछ जानेंगे इसी वीडियो में। तो वीडियो को बिल्कुल पूरा देखते रहिए। अगर आपने अभी तक हमारे टेलीग्राम चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो टेलीग्राम चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। और देखिए, अब मैंने आप सभी के सामने वन आवर्स का चार्ट ओपन किया। वन आवर्स के चार्ट पे अगर आप देखोगे तो लॉजिक के साथ हम बात करने वाले हैं इस जगह। देखिए, सबसे पहले मैं अगर बात करूं तो यहाँ पे मैं आपको दिखाना चाहूँगा जो इसने टॉप मारा था। देखिए, ये आपका टॉप दिखाई दे रहा है इस जगह, इसका जो टॉप था वो अठारह हज़ार छः सौ के समथिंग का इसका टॉप था, ठीक है। उसके बाद इस पर जो टॉप बनाया था उसमें देखिए ये गैप आपको देखने को मिले थे, पहला गैप, ये दूसरा गैप, ये तीसरा गैप, और अगर मैं बात करूँ ये चौथा गैप इसमें देखने को मिला, और ये पांचवा गैप, ठीक है। इसमें पांच गैप और एक बीच में ये छोटा सा गैप और बना था इसमें, यानी कुल मिला के इसमें छः गैप आपको बनते हुए दिखाई दिए जब इसने टॉप बनाया। टॉप कैसे बना? गैप के साथ बना। अगर मार्केट गैप के साथ टॉप नहीं बनाता तो यहाँ पर एक बढ़िया तेज़ी हम मान सकते थे। और हमने पहले भी इसके बारे में बात की थी कि भाई गैप बनते हुए दिखाई दे रहे हैं, कहीं ना कहीं मार्केट है ना ऊपर से नीचे आ सकता है। फिर वहाँ से अगर आप देखोगे तो दूसरी चीज़ देखिए, दूसरी चीज़ मैं आपको दिखाना चाहूँगा कि मार्केट बड़ी बड़ी कैंडलों के साथ नीचे आया था। इसको नोटिस किया था आपने? बड़ी बड़ी कैंडलों के साथ, देखिए बड़ी कैंडल यानी ऊपर के लेवल से कोई ना कोई तो ऐसा था जो एकदम आपको सेलिंग करते हुए दिखाई देता। देखिए यहाँ पर कितनी बड़ी बड़ी कैंडल आपको बनते हुए दिखाई दी, यानी ऊपर के लेवल पे कोई बड़ा लोग था इस जगह जो आपको ऊपर की सेलिंग करते हुए दिखाई दे रहा था, ठीक है। यहाँ से अगर आप देखोगे तो कंटिन्यू सेलिंग हुई है। अब ये सेलिंग कौन कर रहा था इसको समझ लेते हैं पहले। और देखिए, अब मैंने एफ आई एस का डाटा ओपन किया है। एफ आई एस का डाटा कंप्लीट मैं इसकी वीडियो बनाऊंगा, लेकिन अभी मैं आपको ये बता देता हूँ कि मार्केट में देखिए, कैश मार्केट में, कैश मार्केट में अगर आप देखोगे तो यहाँ पे देखिए 19 तारीख को यहाँ पे 5000 करोड़ के आसपास की बिकवाली, 28 तारीख को 3800 करोड़ के आसपास की बिकवाली, 27 तारीख को भी अगर आप देखोगे तो बिकवाली आपको दिखाई दे रही है, 26 तारीख को भी अगर आप देखोगे तो दो सौ, दो हज़ार तीन सौ करोड़ के आसपास की बिकवाली, अगर मैं बात करूँ 25 तारीख को भी बिकवाली, यानी नेट नेट बिकवाली अगर आप देखोगे तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा 25,500 करोड़ के आसपास की बिकवाली आपको देखने को मिलेगी। तो अब सबसे बड़ी बात यही निकल के आती है कि अब बाज़ार कहाँ पर रुक सकता है। तो बाज़ार का देखिए सबसे अच्छा जो मैं सपोर्ट आपको बताऊँ, सपोर्ट पे मुझे सबसे अच्छा लगता है वो नीचे की साइड, यानी जे वाला लेवल। देखिए जे लेवल आपको दिखाई दे रहा है, जो कि इस जगह लिखना चाहूँगा 17,500 का लेवल मुझे काफ़ी अच्छा देखने को मिलता है। यानी अगर मैं बात करूँ अभी भी ऊपर के लेवल से कम से कम 200 पॉइंट की गिरावट मुझे देखने को मिलती है। ऐसा क्यों, 200 पॉइंट ही क्यों? क्योंकि देखिए यहाँ पे अगर आप देखोगे तो मार्केट में यहाँ पे भी देखिए गैप बने थे। देखिए जो गैप आपको दिखाई दे रहे हैं मार्केट ने, और इन जो गैपों को तो फिल किया था, लेकिन लास्ट में जो गैप दो बने थे इन गैपों को फिल नहीं किया था। तो कहीं ना कहीं अगर मार्केट इन गैपों को भी फिल करने के लिए नीचे आता है तो यहाँ तक आ सकता है मार्केट और यहाँ से रिकवरी दे सकता है। अगर देखिए यहाँ पे मार्केट आता है तो हम क्या कर सकते हैं, सबसे पहले तो हम देखिए इस जगह इस जगह हम 50 पॉइंट का कंफर्ट लेके चलेंगे, यानी सत्रह हज़ार चार सौ पचास, सत्रह हज़ार चार सौ पचास पे अगर ये आता है तो इस जगह हम क्या कर सकते हैं, सीई बाइंग कर सकते हैं। क्यों कर सकते हैं? क्योंकि भाई यहाँ पे एक सपोर्ट है। अगर देखिए यहाँ पे अभी बाजार ने 600 पे सपोर्ट लिया था, यहाँ पे जो आपको मैं दिखाना चाहूँगा सत्रह हज़ार छः सौ पे हमने क्या किया, इस जगह से भी कंफर्ट लिया। भाई नीचे आ सकता है क्योंकि यहाँ पे गैप आपको दिखाई दे रहे हैं। अब देखिए बाजार अगर इस प्राइस पे आपको मिलता है बिल्कुल सीई बाइंग कर सकते हैं। फिर इसमें जो टारगेट आपको देखने को मिलेगा सत्रह हज़ार पाँच सौ साठ का पहला टारगेट, सत्रह हज़ार छः सौ का दूसरा टारगेट और सत्रह हज़ार छः सौ पचास का तीसरा टारगेट। यानी इन टारगेट के लिए आप नीचे से बाइंग कर सकते हैं क्योंकि मार्केट अपने सपोर्ट पे, देखिए मार्केट जब भी सपोर्ट पे होता है तो वहाँ से एक बाउंस बैक आपको देखने को मिल सकता है। क्योंकि मार्केट ऊपर के लेवल से अगर आप देखोगे तो ऊपर के लेवल से कम से कम इसमें देखिए 900 पॉइंटों के आसपास की गिरावट आ चुकी है और नीचे की साइड अगर आप देखोगे तो इसमें एक अच्छा सा सपोर्ट बनते हुए दिखाई दे रहा है।
अभी तक हमारे टेलीग्राम चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो टेलीग्राम चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आपको चार्ट भी पोस्ट इस जगह किया जाता है, आपको समझाया जाता है कि मार्केट में कैसे काम करना है और जो कॉल दिए जाते हैं काफ़ी अच्छा प्रॉफिट आपको देखने को मिलता है। अगर देखिए इस जगह आपको हमारे पेड ग्रुप में ज्वाइन होना है तो हमारे लिंक से अकाउंट ओपन कीजिए, Angel, Zerodha, Upstox, Alice Blue, I I F L या एलिस ब्लू में। लिंक आपको सभी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए गए हैं। टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है।
तरीका तो देखिए मैंने आपको बता दिया कि भाई हम इस जगह सीई कैसे बाइंग कर सकते हैं। दूसरा तरीका मैं आपको बताता हूँ बिकवाली का इस जगह, जो कि मैं आपको देखिए इस जगह यहाँ पे अगर आप देखोगे तो यहाँ पे एक बड़ा रजिस्टेंस आपको देखने को मिलता है जो कि आपका जे वाला लेवल, देखिए जे लेवल आपको दिखाई दे रहा है अठारह हज़ार के समथिंग का, यानी करंट प्राइस से 300 पॉइंट ऊपर। अगर मार्केट इस लेवल के आसपास खुल जाता है, इस लेवल के आसपास मार्केट खुल जाता है तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम सीई बाइंग नहीं करेंगे। मैंने क्या बोला, सीई बाइंग नहीं करेंगे। इस जगह हम क्या करेंगे, पीई बाइंग करने की कोशिश करेंगे, क्योंकि मार्केट इस जगह खुला 300 पॉइंट ऊपर खुला, किसी को मौका नहीं मिला। तो हमको क्या चाहिए भाई, हमको लॉस इस जगह कम चाहिए। क्या लॉस हमको कम चाहिए? हम इस जगह 20 पॉइंट लॉस लेने के लिए तैयार हैं, यानी एसएल 20 पॉइंट लेने के लिए तैयार है। लेकिन मार्केट अगर हमको 100 से लेके 200 पॉइंट या 300 पॉइंट अगर रिवॉर्ड देती है जब भी हम काम करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए मार्केट अगर ये इस जगह ओपन हुआ, पहली कैंडल ये आपकी ओपन हुई, ठीक है, इस जगह, और मार्केट ने क्लोजिंग इस जगह दे दी, लेकिन दूसरी कैंडल जैसे ही ओपन होती है तो इसके नीचे होना चाहिए ये वाले कॉलम पर, ठीक है। इसके नीचे अगर ऐसे ही हो जाती है, जैसे कि ये ओपनिंग ये क्लोजिंग ये ओपनिंग ये क्लोजिंग ऐसे होती है, तो यहाँ पे जो इसका डाउन ट्रेंड आपको देखने को मिलेगा और यहाँ से आप पीई बाइंग कर सकते हो, ठीक है। क्या बोला, पीई बाइंग कर सकते हो। अब इसके टारगेट क्या देखने को मिलेंगे उसको समझ लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए हम इस जगह अट्ठारह हज़ार के आसपास पी, इस जगह पीई बाइंग करेंगे, यानी 300 पॉइंट ऊपर। मैंने क्या बोला, 300 पॉइंट ऊपर बाइंग करेंगे। तो इसमें जो हमको टारगेट देखने को मिलेंगे उसके टारगेट की अगर मैं बात करूँ तो पहला टारगेट देखने को मिलेगा सत्रह हज़ार नौ सौ का, दूसरा टारगेट देखने को मिलेगा अठारह हज़ार, सत्रह हज़ार आठ सौ पचास का, और तीसरा टारगेट आपको देखने को मिलेगा इस जगह सत्रह हज़ार आठ सौ के समथिंग का। यानी ये तीन टारगेट आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगे, ठीक है। इन चीज़ों को समझो। कंडीशन क्या है कि मार्केट इसके ऊपर क्लोजिंग नहीं देना चाहिए, मार्केट ऊपर से नीचे आना चाहिए। जैसे कि आपने देखा ना, ये देखिए मार्केट ऊपर की साइड ओपन हुआ, लेकिन ऊपर ओपन होने के बाद इसमें कंटिन्यू आपको गिरावट देखने को मिली। देखिए ये पैटर्न आपको दिखाई दे रहा है ना, कंटिन्यू ये गिरावट आपको देखने को मिली। तो मार्केट अगर ऊपर ओपन होता है कोई टेंशन वाली बात नहीं है, लेकिन ऊपर की साइड क्लोजिंग नहीं देना चाहिए। देखिए अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही है तो वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए। आज का जो लाइक का टारगेट रखते हैं हम इस जगह हज़ार लाइकों का टारगेट हम इस जगह रखते हैं। चलिए अब बात कर लेते हैं थोड़ा लंबे समय की कि लंबे समय में मार्केट कैसा मूवमेंट दे सकता है। तो यहाँ पे देखिए मैंने अभी आपको बताया था, अब वन डे का चार्ट है, ठीक है, इसको आप बिल्कुल ध्यान दीजिए। अभी मैंने आपको क्या बताया था कि मार्केट जब ऊपर जा रहा था तो इस जगह देखिए छोटी-छोटी कैंडलों के साथ ऊपर जा रहा था, देखिए यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। लेकिन जब गिरावट आई तो यहाँ पे देखिए बड़ी कैंडल आपको एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ और नौ, यानी नौ दिन के अंदर मार्केट नीचे की साइड आ गया। ऊपर की जो इसने हाई मारा था अठारह हज़ार छः सौ से नीचे की साइड आप देखोगे तो सत्रह हज़ार छः सौ के समथिंग का इसने लो मारा। देखोगे तो यहाँ पे हज़ार पॉइंटों की आपको गिरावट देखने को मिली। एवरेज अगर हम निकालें तो हर दिन इसमें जो गिरावट हुई है वो इस जगह 120 पॉइंटों के आसपास की हुई है। 120 से लेके आपकी जो गिरावट हुई है वो इस जगह देखिए 100 पॉइंटों के आसपास की हुई है, डेली की, डेली की गिरावट हुई है। अब यहाँ पे देखिए बाजार जो अच्छा सा सपोर्ट ले रहा था, एक तो यही वाला सपोर्ट ले रहा था, यहाँ पे बाजार आपका रुका हुआ है, लेकिन हम थोड़ा सा और कंफर्ट लेंगे। क्यों लेंगे कंफर्ट? क्योंकि मार्केट में जो छोटा सा गैप आपको दिखाई दे रहा है, अगर मार्केट को गैप फिल करना ही है तो मार्केट इस लेवल तक आ सकता है, नीचे वाले लेवल तक आ सकता है, ठीक है। इसका हम वेट करेंगे कि मार्केट अगर इस जगह आता है तो हम बिल्कुल सीई बाइंग करके इस जगह जाएंगे, और ऊपर के लेवल पे अगर मार्केट खुलता है तो हम वहाँ पे बिकवाली करने की कोशिश करेंगे। क्यों करेंगे? क्योंकि मार्केट में अगर आप देखोगे तो अठारह हज़ार का जो लेवल था उस लेवल को मार्केट ने तोड़ने की कोशिश की। कितने बार की, एक कैंडल, दो, तीन, चार, पाँच, पाँच कैंडल में देखिए इसने कोशिश की, लेकिन जो आपका देखिए छठवां कैंडल था उस पर देखिए इसने तोड़ा। तो यहाँ पे जी क्या बन गया जी, हमारा जो हमारा पहला सपोर्ट था वो सपोर्ट हमारा रेजिस्टेंट बनते हुए दिखाई दे रहा है। आज की वीडियो कैसी लगी मुझे बताइए। वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। आपका कोई सवाल है मुझे कमेंट कीजिए। जय हिंद, वंदे मातरम।